पहट पहल पहल नहीं प्रस देख़ें वह फस्ट लेसन अपना मेन कोर्स नो कॉर्स भुख देविच़्ू दे विच्छू न्यों गाति देविच्छू काफी क्वेश्चन अंधे हरबर पेपर देविच्छू ताफ फस्ट कॉर्स्ट देखो इस टॉपीक दा अपनीकोल हैं जिए उस्टेच्ट्व सी भूट सी एपीपरिंस दा किते लगया ऐ ए ठीके इटेंड होना ट्ल कोलंग अबब दे सिटी इट स्टूद अना कॉल्ड तॉल कोलंग अबब दे सिटी Second question, how was the statue decorated? उजड़ा बुद्थ सी, उसनो के में सजाया गया? The statue was decorated with gold, rabies, sapphires बहुत easy questions यह भी Third, where was the swallow going? उजड़ा पक्षी सी किते जारहा सी? The swallow was going to Egypt to meet his friends उमिसर जारहा सी अपने दोस्तानों मिलन देली Fourth, why did the swallow put up between the feet of the happy prince? It was a fine place with plenty of fresh air, so he put up there जो पक्षी सी, उपक्षी सी जे दुने पहरान दे विचकार मतल सो गया सी है, न? Fifth question, where were the drops coming from? The drops were coming from the eyes of the happy prince Sixth, why was the swallow crying? जड़ा पक्षी सी, क्यों रोरिया सी? The swallow was crying to see the sorrow and misery of the city people Seventh, why did the swallow feel warm? The swallow had done a good deed, so he felt warm Eighth, why was the match girl crying? The girl was crying because her matches had fallen into the gutter क्योंकि जड़ी लड़की सी, माच्ची सी डबिया लिया के सी, तो किती डिगी ने भी gutter दे विचे नाली दे विचे डिगी ने इस कर क्यों और और रोरी सी Ninth, why was the statue of happy prince pulled down? ठीक है, जड़ा, happy prince दा बूत सी, उसनों नीचे के सोट देता गया The statue liquid dull without gold and rubbish ठीक है, तो कि ओदे ओपर, happy prince दे ड़ा, gold सी, सोना सी, rubbish सी ठीक है, उसारी की करते सी, दान करते सी इस तो बाद, जड़ा, statue सी बहुत पद्दा लग रहा सी So, it was pulled down, एसे करके उसनों सोट देता गया Number 10, what were the two most precious things in the city? शेर दे विच सब तो जड़ा, दो जड़ी कीमती चीज़ां सी, केड़ी सी भी एक ता जड़ा, जड़ा, पक्षी सी And second, the broken lead heart of happy prince ठीक है, ओ जड़ा, happy prince दा देल ठीक, एक 10 questions ही बहुत easy है गे इस तो बाद कुछ long answer type questions दें इस lesson देवे चो जड़े के paper देवे चाह सकते है गे पहले लेगा, why was the prince called the happy prince? जड़ा, happy prince सी, ओसनों खोश एड़ा, राजकुमार सी, क्यों पकार रहा जान्दा सी दा प्रिंस लिवड इना फैलस, ओ एक महल देवे चरंदा सी ही टेस्टेड नोस और उसने का देवी कोई दुख नहीं वेखिया सी ही लिवड एंड डाइड happily, ठीक है ओ मतलब जिंदा भी खुश सी ते मर्या भी खुश सी सो ही वास कॉल्ड दा हैप्पी प्रिंस ठीक ऐसे करके उसनों हैप्पी प्रिंस की है रंदा सी ठीक स्तरी के नहीं सेक्ड गुस्टन हैगा वाय दिद दा मेर डिसलाइक दा स्टेच्व सो मच ओ जड़ा उतना मेर सी ओ जड़ा पुतला सी मतल बुत फिय प्रिंस वाला टीका उसनों डिसलाइक क्यों करदा सी दा स्टेच्व हाद लौस्ट इस गोल्ड रभी एंद सपियर्स क्योंकि हपी प्रिंस दाएदा बुत सी उसने अपने उपर लगया गोल्ड रभी तेस फियर्स सारी की करता सी डिनेट करता सी इस तो बादो येटा बुद्ध सी बहु जादा पद्धा लगदा सी एट लुक्ट डाल एंड ग्रे उन्हें बिल्कुल देखन वेचे सुंदर नहीं सी सो दा मेर डिसलाइक दा स्टेच्व सोमस एसे करके लेटा मेर सी ओसनों बुद्ध सीड़ा बिल्कुल भी पसंद नहीं सी घंजी थर्ड क्वस्टन राइट अशॉर्ट नॉट अन्दा सफ्रिंग अफ दा पूर पूर पूपल इन दा सिटी शेर दे बिच्च जेड़े ग्रीव लोग सी वो केड़े केड़े दुखां दा समना कर रहे सी वो दे बार इपर लिखना है इस कोस्टन दे बिच्च तब तो पहला दा पूर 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 पूपल लिवड इन हाड लाइफ जेड़े ग्रीव लोग सी बहुत सक्त जिंदगी जियों रहे सी मतल अखा जीमनों गुझार रहे सी दा लिटल बॉय बाइब वाज इल एक छोटा बच्चा सी वो बिमार सी यी वाज क्राइंग फोर ठीक हा और इंजस वो संद्रे अंदे ली रो रहे सी दा राइटर वाज फिलिंग कोल्ड जेड़ा राइटर प्ले लिख रहे सी जी आगे ठीक है इनननों ते आनन तुसी रीड करना गा याद कर ले इस तो बाद आप आप आए से लेसन दी कर देंगे ठीक है छुए है और इस वीतव पह में फिलिबर रहे सी अगे लिखिए है प्ले इस हुरुआ है पह् जैक है। एथे बहुत ठंड है I have a golden bedroom मेरे को लिक सुनेरी सोन बड़ा कम रागा इस वैलो न क्या सी There is not a single cloud in the sky असमान विच इक वी वद्दल नहीं है Then another drop fell फिर को होर मूंद डिग पई 8 My courtiers called me the happy prince मेरे दरवारी मेनु happy prince I have come to video good bye How hungry we are असी किन्ने पुखे है एक्सकलामेटरी है वाटा ठीके देप्चिया बिसमेक चेन लगया आएगा एदे अपने को ट्रांसलेशन सी इस बाद अपने को एसे लेसे लेसे दे अब्जेक्टिव टाइब कोस्सन नहीं इस बहुत ईजी है गे इना दो सी स्क्रीन चौट लेलेए उते रीड कर लेए ना नू हांजी बेटर इस बाद अपने लेसे लेसे देख रहे हैंगे हांजी बेटर नेक्स अभी सेक्ड लेसे अपने को लेएगा वेर इज साइंस टेकिंग असे बग्यान सनु कित्यलेके जा रहे गाता फस्ट कोस्षेन है वट अर्मस्टियूंस दूइंग फोर्य हूमन्स जड़ियों मशीन नहीं हमनुकली की कर दिया ने भी machines are giving man power and helping him and in all fields ठीक हो मनुक्न शक्ती पर दान कर दियाने ते सारे के तरह देवे चोस दी मदद कर दियाने second which is the greatest triumph of science science दी सब तो बग्यान दी सब तो बड़ी जित के डिया है science has produced more and more food and medicines to life longer ठीक है बग्यान ने बहुत अज़ादा बड़ी मात्रा विचे पोजन पैदा करत किता ठीक है दवान्यान बनाया जिदे कर दे कर दे ब्यक्ति लम्मी जिंदगी जी सकता ठीक है what are the consequences of a war ठीक है यद्धा दे की नितिजे एगे war brings death ठीक है people start without food जुद्धे समें लोग का एड़े पोजन तो बेना पुखे मर लग दियागे पुख मरी पहल जन दियागे ठीक है मेली आप फर्स्ट लाइन करे हो war brings death एड़ा युद्धा है गा वो मौत लेके होना गा fourth what has happened to the ethics and morals in the modern world ठीक है तो all are running after money उन सारे लोग की ने पैसे दे पिछे दोड रहे है कि no one cares for ethics and morals किसे भी व्यक्ती नो ने तिक ता ठीक है दा कोई वी त्यान नहीं है इस दे पिछे हुआ दो question है गजडा फस्ट काफी important है गा वग दोग विय दोना दा same ही answer लग पगए what should be the ultimate aim of science ठीक है गजडा वग्यान हागा उदा अंत्यमोदेश की है गा ते लिस्ट दा material terms of science and non-material necessities to make the world a better place ते दे विच्प फस्ट है science has produced more and more food and medicine to life longer बट moral values are really needed in the world today. परन्तु नेडि नेटिक कदना कीमता ने उनना दी अजिदे संसार देबिच बहुत जादा लोड है. इट शुड वी इट्स अल्टिमेट गोल. ता नेटिक कदना कीमता नू पैदा करना जा वदा होना वग्यान दा इको देश होना चेहिंग तब. ठीक? ता एएस लेसन दे क्वस्टन सी. बट शुड शुड ले ले चाहिना दा. इस तो बट शुड लेसन दी जड़ी ट्रांसलेशन हैंगी हो कर देएंगी नाला उबजेक्टिब टैप क्वस्टन. हांज वी इटा ट्रांसलेशन दी विचे सेकंड लेसन दी विचे फस्ट हैं. वेर इज साइंस टेकिंग अस? वाग्यान सानु किते लेके जा रहे हैं? क्वस्टन वारे सेकंड, दिस इस अफ दे मशीन, ये मशीन ना दा यूग है. वार इस दे वस्ट अग्जेंपल, जो सब तो मारी उदा रहे हैं. I wish I had another hundred years. काश मेरे कोल सो साल होर हुंदे. Fifth, here science is actually doing less than nothing. ये थे वाग्यान असल विच कुछ भी नहीं कर रहे हैं. Who is to keep them? उननों कौन रखन वारा है? Science goes on raising its problem, raising उदा वग्यान अपनियां मुश्क्रान वदा उदा जा रहे हैं. What is really needed in the world today? आज दुनिया विच असल विच किस चीज दी जरूर होता है? What is science really after? असल विच भग्यान की चौनदा है? What is its goal? It's the key teacher. चीक? तो इस तो वादे देखो जो objective question ने. कैनन भी देख लिए कुसी. First देखो जो मॉडरन ड्रुग्स have decreased the average span of life of human being. तक नभी जड़ी आदुनिक दवाइना ने उसने मनुखी जिंदीगी दी जड़ी सीमेंगी उनू कटायागा. नहीं, कटाया नहीं सगो उसनू वदायागा. डिक्रीज नहीं कीता है, इसका की किया false है. Second, machines give us more and more hours of layer. जड़ी जड़ी तो जड़ी तो जड़ा सम्मा वेल पर दान करा हूं दिया नहीं? Name two non-material things mentioned in the lesson, mercy and charity. Next, fourth question है. According to the writer, science is doing less than nothing for material things. नहीं, यह false है. Material things नहीं से ता बहुत कुछ किता है, बट नौन-material things दे लिए उसने कुज नहीं किता है. Which age group is overcrowded and the upper age group? Sixth, science has helped men to live longer. बग्यान ने मनुखनू लंमा समा जाउन दे वेच मदद इती. Next, third lesson है. Third lesson है. Secret of Happiness. First question, which is the greatest day in any individual's life? किसे व्यक्ति जिंदगी दे वेच सब्तों महान दिन केड़ा हुंदागा? It is the day when he begins to realize himself for the first time. जदो व्यक्ति अपनी अपनू पहली वार्चंगे तरी केनन जानदागा? Second, what is there in the personality of every man? There is a great store of unused powers. हर एक व्यक्ति दे चरित्तर दे विच की हुंदागा? विच बहुत सारी या शक्तिय हुंदी यानि जिनन जिसने बरतो कदे भी किती नहीं हुंदी. Third, how can weak personalities become strong? जिने कमजोर शक्षियता ने उके में ताकतवर बन सकतिया ने, strong बन सकतिया ने. Weak personalities became strong by using the store of their unused powers. अपने विचेडी capabilities ने शक्तिया ने उनना दी वर्तो करके वो वीक्तों की बन सकतिया ने, strong बन सकतिया ने. Fourth, what are the different types of fears experienced by people? लोकों दोरा वक वक परकार देड़े डर ने, ठीक है कि में उनना ने उन्पव किता गए, किड़ी किड़ी डर ने, financial fear है ने, ठीक है बिती डर है, fears of ill health, माड़ी जा सेथ दा, कम जोर सेथ दा डर हैगा, fears about the future पर भी खवारी डर हैगा. Fifth, how can one have a real escape from fear? कोई व्यक्ती कि में, किस तरीके दे नार डर दे उपर जेता पर अपत कर सकतागा, ठीकि में बस सकता डर तो, We must have faith in God, साड़ा जरूर परमातमा बिच्वी शिवाश होना चीन दागा, He is always with us, ओ हमेशा साड़े नाल है, and cares for us, साड़ी देख पल कर दागा, It gives us peace of mind, ओ सानु शान्ती परदान करतागा, ते दे विच्व, दो एड़े लोंग कोसनों बन सकते ने, पहले हैं, What was the priceless secret discovered by Mr. Kagawa? Second is, नाली मिल्दा जरूदा कोसन है, Right in brief, the message given by Mr. Kagawa, यहना दोन्ना दा सेमी अंसर है भी, We must have faith in God, साड़ा परमातमा बिच्वी शिवाश होना चीन दागा, He is always with us, and cares for us, It will give us peace of mind, यह इंपोर्टन दागा, दोन्ना दे बेच्व, और कोई भी कोसन होना था, अंसर आसी वदा एक कोई सेमी लिखानी, ठीक है बेटा, तोना पेधी translation, ते और जैक्टिव टाइब कोसनी भी वेक लिए, हां जी बेटा, Translation दे फस्त है भी, He never lost his काम, उसने कदे भी अपनी शान्ती नहीं, गवाई, second, I did not want to die, मैं मरना नहीं चाओंदा सी, Third, Fear is one of man's most common enemies, डर मनो कदे सब तो आम दुशन मना विच्चों एक है, You are greater than you think, तुसी अपनी सोच तो जादा महान हो, Fifth, I wanted to get out of there, Then you will have total peace of mind, फिर तो हनू, मन दी पूरी शान्ती मिलेगी, फिर लिख सादें जा, तादे लिख सादें होंगे, You must do it yourself, ता अनू एक खुद करना चाहिंदा है, A fear is not unlike a ghost, कोई भी डर किसे पूथ तो जादा वक्रा नहीं हुंदा, Ninth, God watches over you and cares for you, Rabb तो आड़ी नगरानी कर रहाएगा, ता अनू देख रहाएगा ते तो आड़ी देख पाल करदा है, This is a problem common to us all, इस आड़ी सारे अंदेली एक आम समस्या वांग है, इस तो बादे कुझे जो objective type question नहीं है, ठीक है इनू नहीं बेख लिएख लिए हू, इस तो बाद फोर्थ लेसन कर देख लिएपना, आग गिफ्ट फॉर क्रिस्मिस, वाई वाई वाज डेला क्राइंग, डेला क्यों रोड़ी सी, डेला हैड नो मनी तो बाई आड़ी प्रेस्मिस प्रेजेंट फॉर, डेला कुझे नहीं पैसे नी सी, भी ओहो, जिम देल ने कुई क्रिस्मिस दा तौफ़क देख सक दी, ऐसे करके रोरी सी, सो शी वाज क्राइंग, सेकेंड, डिसक्राइब दा पॉबर्टी आफ दा हाउस, कर दे गरीबी दे वारे लिखनांगा, साइन्स आफ पॉबर्टी वर अब्री वेर कर दे विच सारे पासे गरी, भी देरे निशान साइन सी, संकेट सी, वो देखे जारे सी, दे हैड ओन्ली अ लिटल डर्टी कौच, थर्ड, वट वर दा तू प्राइज पॉशेशन आफ जिम एंड डेला, जिम हैड गोल्डन वाच, जिम दे को लिक सोने दी कडी सी, ये सोने दी कडी सी, डेला हैड ब्यूटिफल ब्राउन लॉंग एर, डेला दे को लिक लम्बे वाल सी, फर्थ, डिसक्राइब दा प्रेजंट डेला बाउट फॉर जिम, जो डेला ने जिम दे लिए तोफा करीदिया सी, उदे बर लिखनागा, डेला बाउट आ प्लेटिम वाच चेन, ता जिडी डेला सी ओस ने जिम दे को लिए गोल्ड वाच सी, उदे लिक प्लेटिम चेन खरीदी सी, इट वास सिंपल वर्ट वेल मेड, इदेखने वच से आरनसी प्रांतु बहुत वदिया बनी हुई सी, जो डेला ने उदे लिए जो गिफ्ट खरीदियन दे लिए मतली की किता, वट वास इन दे पैकिस देट जिम हैड बाओ फर डेला, जिम जीटा डेला देली एक बॉक्स लेके आइसी पैकिस लेके आइसी लिफाफा, ओदे विच की सी, देर वाज भाजा ब्यूटिफुल सेट अफ कौंब्स, ओदे विच बहुत सुंदर कंगियां दा एक सेट सी जोड़ा सी, हाओ हैड जिम मैंज तू बाइदा गिफ्ट फर डेला, जिम ने डेला देली एक तौफा करीदिया सी, उक्के में लिया सी, जिम हैड सोल्ड इस गोल्डन वास तू बाइदा गिफ्ट फर डेला ता, जिम ने अपनी सोनेरी कडी बेच के डेला देली हो कंगियां दा जोड़ा खरीदिया सी, तेदे विचों एक कॉस्सन जाएगे, जोड़े लॉंग ने, इंपॉर्टन हो सकते ने, फर्स्ट, सेकिंड, थर्ड, इनन दा स्क्रीन चोट ले लिए, तेना नो याद कर लिए, इस बाद आप पेदे एसे लेसे थी, ट्रांसलेशन ते अबजेक्टिव टैब कॉस्सन देख दें बेटा, हांजी बेटा, ट्रांसलेशन देज पहले भी, हर आईज वर शाइनिंग ब्रिलियंटली, उस दिया अख़्ा ते जीनन चमकरिया सन, टियर्स अपीरड इन हर आईज, उस दिया अख़्ा विच्च अथ्रू आगे, थर्ड, डैला लेट फॉल हर ब्यूटिफुल एर, डैला ने अपने खुबसूर्थ बाल डिगन दित्ते, आई सोल दा वाज टू गट दा मनी टू बाई यूर कॉम्ट, तेरियां कंगियां ख्रीदन दही मैं अपनी कड़ी बेच दित्ती, विल यू बाई माई हीर, की तुसी मेरे बाल ख्रीदोगे, डैला फिनिस्ट क्राइंग, डैला ने रूना बंद किता, इट वाज अ प्लेटिनू वाज चेन, एक कड़ी दी संगली, प्लेटिनू दी सी, ठीक है, जिम वाज नेवर लेट, जिम कदे भी देर नी करदा सी, उसनू, सुरी, शी फाउंड इट अट लास्ट, उसनू, खीर विच ओह, मिल ही गया, शी स्टाप्ड अट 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 दुकान ते रुकी, इस तो बाद दे कुछ उबजेक्टिव टाइप क्वस्टन है बेटा, ठीक है, इना उनू भी रीट करेओ, बहुत एजी है के, पढ़ूंगे तो त्यान आना, समझा जुने के, ठीक है बेटा, ता एफ, ता लेसन नंबर फिफ ता अपना, सम ग्लिम्सिप्स आफ एंसियंट इंडियन थाट अट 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 प्रैक्टिसेज, बहुत एजी नेसन हैंगा, अगर तो तो शित्यान नू पढ़े आएगा, तो फिर्स्ट कॉस्टन देखो, वट कॉस्ट इस्प्रेशन टू गॉड्स, ठीक है, जड़े देवते सी, उनना दी नराशा दा की कार्ण सी, जड़े डेमन्स वर विनिंग दा फाइट्स, जो शैतान सी, वो की सी लड़ाई जत्तरे सन, दिस कॉस्ट इस्प्रेशन टू गॉड्स, ठीक है, एजी नराशा दा कार्ण सी, नराशा दा कार्ण सी, नराश वही डेवते सी, किस देकुल जान देवी, दा गॉड्स वेंट तो लौड विश्णू, ता वो जड़े सारे देवते हैंगे, वो लौड विश्णू देकुल हेल्प देली जन दे हैंगे, वर डिड़ विश्णू अडवाईज देम, जड़े लौड विश्णू आगे पगभाण विश्णू ने, उननों की सलाद इंदे ने Lord Vishnu advised them to get a mighty sword तो उननों सलाद इंदे ने भी कजही तलवार बनाई जावे prepared from the bones ठीक है? हड़ी की हड़ीयां तो बनी होई of some great seas इकमान संत मुनी दिया हड़ीयां तो बनी होई तलवार भावे Question number fourth What was the sacrifice of सेंट जीची जेड़े संत जीची सी उनना दा बलिदान की सी सेंट जीची sacrificed his life to उनने अपने जिंदगी नो तियाग देता या बलिदान देता to give the gods a mighty sword prepared from his उनना देवतियां देली तलवार तियार करनी सी तीक है? सेंट जीची ने अपनी हड़ियां तो तियार करवाई है इसकार कि उननने अपनी जिंदगी नो sacrifice कर देता Number five Why did some scholars laugh at Asta Bakra? कुछ जेड़े विदवान सी Asta Bakra ते उपर क्यों हसे? Some scholars laughed at Asta Bakra because he had a deformed body Question number six What was the status of woman in ancient India? प्राचीन पार्थ दे विच्च जड़ियां औरतां सी उनना दा रुतवा क्यों जासी Women enjoyed a very high status उसमेना दा पदर बहुत वदिया सी Their participation was needed in every function हर एक program दे विच function दे विच उनना दीश मूलियत होना लाजमी सी तीक है यह च्छोट questions से बीटा इस तो बद long questions ने इस lesson दे विच्च First देखो How does the author support the idea of the victory of good over the eve? ता यड़ा सब्सक्रादा लेकर कैगा ता यड़ा सब्सक्रादा लेकर कैगा ता यड़ा सब्सक्रादा लेकर कैगा उसने के में अपनी जिंदगी दा बलिदान देता पर देवतामानों एक लिवार बनाऊन देली Guru Govind Singh's son sacrificed their life for truth कि में Guru Govind Singh Ji दे पुत्तर सी उनना ने सची देली अपना जिवन कुरवान करते ता ये अपना कोड़ दो examples नी एक सेंड जीची वारी ते सेंड एक गी Guru Govind Singh's son ठीक Second question Where does the practice of langar stands for? एक तुसरी सुने हैगा लंगर प्रता जा लंगर संस्ता तो की पाव है? लंगर is a symbol of love and brotherhood जा लंगर हैगा ओ प्यार अते प्रत्री पावदा चिन है इट तेल्स देट एस अनुदस्दा है देट वही शूड शेर अवर मेज भी दादर्स असी पोजन, सद्धा पोजन दुज्यानन शेर करना गा इट शोज देट आट अल दा प्यूपल्स आर इकोल एदर साउंदा गा भी सारे लोग की ने बरापर ठीक है पेटा? इस तो बदा पाई लेक्सन दी ट्रांसलेशन दी अब्जेक्टिव टाव कोशन कर देंगे हां जी पेटा? ता ट्रांसलेशन दे विचे देखो इस फर्स्ट अपने कोल तुसी पन्याब्य दी लिखे लिए बैस तुसे लिखी विए गी चले कोवर में करवादना फिर भी दा गॉड्स अप्रोच दसेज ददिची देव ते संत दिची कोल पहुंचे सेकंड देखो दिची टुक नो ताइम लेइंग दाउन इस लाइफ दिची ने अपनी जीवन्दी कुरवानी देन बिच्च कोई समा नहीं लगाया थर्ड इट ओनली अफ्टर यू हैव शेर्ड यूर मील विद अधर्स अपना पोजन दुज्या नान वंडन तो वाद खाव पूर्थ अवेल नोन सेज नेम्ड अस्टवकराबाज आलसो इनवाइटर तो दिस मीटिंग ठीक अस्टवकरा नाम दे परसिद रिशी नू भी इस सवा विच बुलाया गया सी ठीक बुलाया गया सी फिफ्थ देखो दा इंटाइर यूनिवर्स्ट इस वन फैमली पूरा संसार इक परिवार है जा सारा संसार इक परिवार है इस ड़स नॉट बिलॉंग टू मी एहे मेरे नार सबंदित नहीं है एहे मेरे नार सबंदित नहीं है सेवंथ दे चूज टू बी ब्रिक्ड अलाइव ठीक है दे चूज टू बी ब्रिक्ड अलाइव उन्ना नी नीहा विच जोंदे ही चिनवाया चिने जाना चुनेया ठीक है चूजना चुनेया उन्ना नी नीहा विच जोंदे जी चिने जाना चुनेया अठमा The history of this great land is full of example इस महां तर्ती दा इतिहास उदारान परिया पिया The people of this country believe in the unity of life इस देश दे लोक जीवन दी एकता बिच बिशवाश रख दे Number 10 King Janak of Methil called a meeting of the scholars Methil de Rada Janak ne vidwana di ik sabah bulbaai ठीक है बेटा अपने कोड़ translation सी English to Punjabi Next अपे दे objective type question कर लाने हैंगे ठीक है तर्त देविच फर्स्ट कोड़न देखो अपने कोड़ है अपने स्कॉलर्स लाफ एस अस्ट बकरा अस्ट बकरा जीवर्मड बारी 54 Second question ने दा In ancient India the woman was always considered a goddess अजी ये true है 55 Gods went to Lord Vishnu in desperation अजी ये भी सही है true है 56 Who was losing in the battle between gods and demons कौन हारे सी भी कौन हारे सी Gods हारे सी है नँ Demons तो gods हारे सी Next देखो 57 What did Lord Vishnu advise the god to make की बनोना सी भी एक सबार्ड बनोनी सी 58 Shivazi bored his head before the one ये तुसी पड़े गी स्टोरी दे विच की सी जड़े शिवा जी दे सैनिक सी जित्ते हो मतलो हमला कर दे दो तो कुछ औरता नू बंदी बना के लेया हों दे आगे तो जो दोनना औरता नू शिवा जी सामने पेश की तैयन दागे ठीक है respect दे दो आंजी बेटा नेक्स अपर सिक्स्ते लेसन पड़ांगे आंजी बेटा नेक्स भी लेसन नंबर सिक्स्ते है The Home Coming तो फस्ट क्वेस्ट ने दे बिच बहुत इंपोर्टन है Who was Fatik? Fatik कौन सी? Fatik was a 14 years old boy 14 साल देक लड़का सी He was the ringleader among the boys of his village ठीक है उस दे पेंड़ दे जेड़े बच्चें दा समू सी उस दा हूँ लीडर सी Second What was the new Miss Chief Fatik's thought of? ठीक है Miss Chief दा शरारत Miss Chief means शरारत ता Fatik नूँ एक नमी शरारत की सुची सी Fatik and his friends wanted to roll the log away and annoy the owner ठीक है ठीक नूँ पुश करने कोशिश किती ता जो उस दे मालक तो दूर होजे Number 3 Why were Fatik and his friends annoyed with the makhan? जड़े Fatik तो दोस्ते गे ठीक हो makhan दे उपर मतला गुसा क्यों दे आगे उस तो नराज क्यों देने annoyed दे नराज हो न तो makhan came and sat on the log so दे वर annoyed जड़े लोग नूँ पुश कर रहें दे माक सारी Fatik उस दे friends ता जड़े माकhan देगा Fatik दा brother देगा उस लकड़े उपर आपके बैठे जान दागे इस करके उस सारी उस तो नराज हों देगी Question number 4 What were Fatik's last word? Fatik दे आखरी शब्स यो किसी Fatik's last words were How does Fatik feel when he is at Kolkata जो तो Fatik Kolkata देवे चसी ता क्यों में महसूस कर दा सी He feels like a fish out of water ता हूँ में मन उपर कर दा सी जो में एक मच्छी पानी तो बारा गी होए He is very unhappy उबहुत उदास सी His aunt dislikes him उस दी जड़ी auntie सी उसनों पसंद नहीं कर दी सी His cousins mock at him उदे यडे के छेरे परासी उदे उपरास दे सी His teachers teachers can him daily He feels very sad Second Who is responsible for Fatik's death Fatik the motherly किनों जम्मेबार ठेरा जासकता गा His aunt is responsible for Fatik's death उस दे यडे auntie सी Fatik the motherly जम्मेबार है She dislikes him उसनों पसंद नहीं कर दी सी She ill-treats him उस दिना बुरा विभार कर दी सी Fatik's falls very ill Falls very ill जद फतीक बहुत जदा बिमार हुजन दागा But she scolds him that time also उस समय भी Fatik नों बहुत डांट दी एगी Question number 3 तुसी कवर स्क्रीन चोट ले ले बेटाई था एह answer ज़े बहुत easy एगी Next third Give a pen portrait of fatigue Fatik is a 14 years old boy 14 साल दाइक लड़का गा He is the ringleader of the blaze boys पेंड़ देवे चेड़े बच्चे अगे उनना दाओ Netta बने आएगा He is a fertile mind तेस तरार दमाग वाला गा His uncle takes him to Kolkata उस उन्हों कोलकता ले जान दी एगे But he feels like a fish out of water His aunt dumbbells him daily And the auntie उसनों हर रोज डांट दी है His cousins mock at him जी पर दो कर चुके ता एक बार इननों तुर्ट दी पढ़ दो थे अननन इस तो बारत आप लच्चे अचे आपि एड़े Questions आइगे ते translation है How Next आपि एज़ेशन दी अपने को Translation है The boys were puzzled for a moment मुंडे एक पालली उर्जन विच पह गए Second, फाटीक रिफ्यूस टू मुव फाटीक ने हिलन तो इनकार कर दिता जब फाटीक ने हिलन तो ना कर दिती Third, फाटीक चक्रवर्थी वास दा रिंग लीडर Among Us, the boys of the village ज़िए पंजाबी लिखोंगे फाटीक चक्रवर्थी पिंडदे मुंडेयां दा मुखी सी मतलों लेड़ा गुरूप सी हो दा मुखी सी लीडर सी हो He could not wear this injustice ठीक, injustice उन दा पता अन्या ओहो एह अन्या नू सै ना सक्या Fifth, the stranger asked him again ठीक, a stranger उन दा अजनवी उस अजनवी ने उसनों दवारा पुच्छिया At last, बिशंबर asked the police to help him तो कैज़े बिशंबर लिखोंगे अखीर बिशंबर ने पुलिस नों अपनी मदद ले बुलाया Seventh, किया, sorry, किया तो कैज़े अखीर बिशंबर ने पुलिस नों मदद ले किया One day fatigue lost his lesson book एक दिन फाटीग ने अपनी पाटपुस्त का गुआ लिए जग गुम कर दिती Eighth, the next morning fatigue was nowhere to be seen अगली सवेर फाटीग किते वी नजर ना आया Number ninth, बिशंबर बोट इन डॉक्टर बिशंबर ने एक डॉक्टर नों बुलाया Tenth, mother the holidays have come माता जी चुटिया आगया ता ये धी translation सी इस तो बादे रे पाट बजेक्टिव टाइब कोसें भी वेखलाने हैंगे हाँ जी ता फर्स्ट कोसें देखो भी अपने कोड़ है What was the name of a fatigue's brother fatigue's brother दा की नाम सी बेटा उदा नाम सी माखण की नाम सी बेटा माखण M-A-K-H-A-N Next, fatigue's uncle lived in जी fatigue दे अंकल सी किते रिंदे सी कौल काता दी विच Third, fatigue's aunt welcomed fatigue at her home उदे स्वागत किता सी No, it's the false Next, fatigue's dad's did not like his ways fatigue's mothers did not like his ways Next, fatigue wanted to move a dash from its place हांजी हो की सी एक लॉग सी लग कर सी Next, fatigue's last words were Mother's dash have come Mother's holidays have come ठीक Next, नहीं पर लेसन नमबर कर देंगे हांजी, seventh lesson है बेटा पना The making of the earth बहुत एजी लेसन है भी Important विदे वेचो क्वस्सन आएगा What are planets? ठीक है, ग्रै की हांजी है Planets are the heavenly bodies which move round the sun यह उपारे वस्तों ने जो सूर्ज दे अलेद वालेकुम देने Example दे अर्थ हूदा आरंदे तौर्थ है हमें साड़ी अर्थ इसने यूपिटर, सैटर्न सारे प्लैने Define solar system जो सूर्जी परिवार रहेगा ते बारे पहले लिखनागा Solar system means the family of the sun सूर्जी परिवार तो पावेगा सूर्ज दा परिवार It has the sun एदे विच सूर्ज है It's planet एदे ग्रेहन and their satellites ग्रेहन दे उप ग्रेहन Third, how can you distinguish between planets and stars तो सी ग्रेहन आते तारेहन दे विचकार के में अंतर कर सकते होंगे कि यह बट़ जो स्टार्ज नहीं कि जो ट्विंकल, चमक देने परंतू ग्रेहन नहीं चमक दे Stars twinkle while while planets don't know जेड़े स्टारे हैगे ओ चमक देने, ग्रेहन नहीं चमक दे Stars are bigger than planets जेड़े तारे हैगे ओ ग्रेहन दे मुकाबले बड़े हुन दे How was the earth formed? तर्थी के में बनी The earth was the part of the sun जेड़ी तर्थी है कि दे from the sun फिरे तूरस तो दूर हुई It cooled down slowly होली होली थंडी हुन दी गई Thus the earth was formed यस तरिके नन तर्थी दा निर्मान बयासी ठीक? Next यह लोगा उनस टाप कोस्टन सी नी पस्त देखो Write a short note on the making of the earth ठीके तर्थी दे बन दे उपरी कपाँ The earth was a part of the sun यह बिल्कुल सेम जिड़ा पर अंसर यह वाला किता सी बिल्कुल सेम इदे नालदी अंसर हैगा इन तुसी read कर लिए यादी कर लिए Second देखो Write a few words on the happy family of the sun ठीके? Sur is the यड़ा खुश परिवार हैगा ओदे उपर अपर कुछ शब्द लिखने हैंगे यह मैं देखो Solar system means the family of the sun ठीके? Sur is the परिवार It has the sun यह विचे सूरज है Its planet यह ग्रेहन and their satellites in it ठीके? यह यह दे उपर ग्रेहन यह विचे शाम मिलने Solar means family of the sun Sun is the father Father of the all planets यह दे सूरज जगा सारे ग्रेहन दा पिता है ठीक? उन्हा पर दे objective type question भी कर लिए थे Translation पंजी बेटा Translation दे विचे फस्ट देखो भी The sun and the planets were there satellites from a happy family सूरज यह दे उस दे ग्रेहन अपने उप ग्रेहन नाल एक खुशाल परिबार बनाओं दे हन Second At night you see thousand of stars in the sky तुसी रात समें अकाश विचे हजारां तारे देख दे हो Third यह बेटा देखो The real stars are like our sun असली तारे साथे सूरज बांग हुन दे हन Fourth So the earth started to cool इस तरह तरती थंडी होनी शुरू होगी Fifth Stars twinkle planets do not तारे टिम्टमों दे हन उप ग्रेह नहीं Can you distinguish you जुड़ी न प्लेनेट अन दे स्टार की तुसी एक ग्रेह आते तारे विच फर्क कर सकदे हो Seventh The moon is called a satellite of the earth चाननू तरती दा उप ग्रेह के हा जन्दा है Our earth belongs to the family of the sun सड़ी तरती सूर्जी परिवार ना समंद रख दी है In reality our sun itself is a star असली बिच सड़ी सूर्जी वी एक तारा है We think the earth is very big असी सोच देहा के तरती बहुत वड़ी है ठीक है इस बाद अपने Lesson number 8 The questionances बेख दियांगे Lesson number 8 The rule of the road The last lesson है अपना The main course book देविच The first question देखो Why was the star lady walking down the middle of the road अजी उज़ी औरत सी road देविच कार क्यों चल रही सी Because she thought that क्यों क्यों सोच दी सी के He had the liberty to walk wherever she liked उसकोड जादी है उस जित्थे मर जी चल ले Second question What was the writer reading during the journey The writer was reading a blue book during the journey Third What was the intruding passenger talking of He was talking of any and every subject with no purpose Fourth What is the basis of social contract? A sensible thinking for the rights of others is the basis of social contract ताह दे विच्वे दो long answer type questions ने बेटा The first question दे दे विच्वे दो questions ने वी और देखो मतले एनना दोना अंसर बिलकुल सेम Write the theme of the essay The rule of the road Liberty is not a personal fear But a social contract Explain Liberty is not a personal fear It is a social contract It is good to have personal liberty But we should also think about others ठीक है ताह ये दे को असनन ससी बिटा इस तो बाद आ पकल करने भी एदे ट्रांसलेशन दी हाँ जी बिटा ट्रांसलेशन है भी दी First देखो You may not think so हो सकदा है तुसी जया ना सोचो Second देखो I am going to walk where I like जिते मैं चाओंदा हाँ उते चलांगा Third He was obviously a well-intentioned person First तो औरते हो एक वदिया ही रादे वाड़ा विकती सी Fourth We must be eudigious mixture of both The great moments of heroism and sacrifice are rare I hope my friend in the railway carries will reflect on Number 7 You have a liberty to laugh at me तो अनू मेरे उपर हसन दी जाती है Liberty is not a personal affair Only but a social contract स्तंतरता मातरिक निज्जी विशा नहीं हुंदा परांतु एक समाजिक समझोता भी है Number 9 We have got liberty now उन सानू स्तंतरता प्रापत होई है I may be as free as like मैं जिस तरह 14 उस तरह स्तंतर हो सकता ठीक है बटा ता ये ट्रांसलेशन सी एस तरह के नहीं अनू आपा येस वीडियो देविच Lesson No. 5, 6, 7, 8 जो अपने में Main Course Book दे लेसन हैंगे वो सारी लगबग कम्प्ली Main Course Book देविच अपने कुल 5 Poems ने Poetry Section देविच ता उनना दे जब Objective Type Questions एस वीडियो देविच अपने कुल 5 Poems ने अपने जो 5 Poems दे अपने कुल जडे Objective Type Questions ने वोनना नू इस वीडियो दे विच जानांगे ता ये विच बैसे अपने Central Ideas इन Poems दे पहला कर चुके बेटा देक अपने पहला वीडियो बना चुके वोदे विच अपने इने 5 Poems ने उनना दे Central Ideas वारे Stenses वारे गल कितिया परन्तु एस वीडियो दे विच वी तुसी देखोंगे भी एत्ते वी अपने कुल Central Ideas देते आगे अगर तानू ए वाला सोखा लगता भी ता तुसी ए कर सकते योंगे अदर्वाइस जेव पहलना बाली वीडियो देविच अगर तानू सोखा लगता तुसी दोवी कर सकते योंगे तेनार नाल चोलतानू सेंटर आइडिया भी प्रदवारा करला ने यागे यह में देको फर्स्ट पोईम है अपनी Character of a Happy Man यह सर हेंडरी बोटन द्वारा लिखी गे पोईट है ना दे हेंडरी बोटन ने यह तुसी याद रखना बेटा पहला ली वीडियो वीडियो विच तानू दसी ऐसी पोईम्ज नेम और पोईट नेम यह तानू यादोने जीन देगे ताइदे भी चिक पर देख लो This is a very beautiful poem It gives us a very good message यह बहुत सुन्दर कवतागी It gives a very good message यह सानू बहुत वधियस संदेशी दिन दिया Happy man is honest यह खोश व्यक्ति हो इमानदार है He is content and truthful He does not fall up to pride ताइदे भी कमांडर नी करदा He has faith in God यह खोश दा प्रमात्मा विच्च विश्वास्च ठीक है बहुत एजी है Next is the objective type question देख लो बेटा First अपने कोल A happy man dash ताइदे अपने कोल Any is none Any वी उन्दागा जड़ इर्खा करदागा ताइदे विच अपने कोल आएगा None Second A happy man obeys the rules of Traffic king government नी Goodness ताइदे चंग्याई दे नियम ने उनना नो उनना दी पलना करदे Third A happy man is afraid of death ताइदे अपने कोल False है जड़ा खोश व्यक्ति हैगा उका देवी मौत तो ड़दा ने First देविच सी Second Poem No.2 अपने कोल Death the Label एक Poem लिखी गियागी James Shirley दोबारा ताइदे भी तुस्थी कोब Central Idea देख लिए This is a very beautiful poem It gives a very good message Death is very powerful It is a great labeler All are same before death It spares no one Only good works of a person Remain after his death एक बहुत easy lines ने पेटा तो एनना परीड करनागा याद भी करनागा अजी objective type question बेख लो Ultimate fate of all human beings is अजी कियाभी Death सारे ये ब्यक्तियागा उनना दा अंत दे उपर कियागा Moth अंतिम अंत लेब Fate means किस्मत उन्दीयागी अंत दे विच्छ सारे याद ने यांत उनागा जनने भी human beings ने जो भी चीज़ बनियागी किसे व्यक्ति दी मरन तो बाद की जिंदा रहेंद अभी की जिंदा रहेंद अगो से दे चंगे His good deeds Good deeds Third The glories of blood and state are just shadows अंजी बिलकुल सही है ठीक है इस तबद अपा point number third व्यक्तियागी अंजी Third point में भी The Lord of Sir Pradhaap Singh Poet name है गा Sir Henry Newbolt ठीक हो थे Henry Botton सी Crack drop happy man दे विच्च अब Lord of Sir Pradhaap Singh दे विच्च Henry Newbolt है तुसी तिया रखने है बिटा अंजी ते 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 सेंटरल लाइड है देख लिए This is a very beautiful poem It gives us a very good message The poets say that all castes are man-made ठीक हो कभी सन्नों दसदा गा All men are same in this world एस संसार दे विच्च एड़े सारे लोक नो की ने All noble person belong to one caste of a brotherhood एड़े सारे चंग एंसान ने और नांदा सवंद प्रात्री पावदे जाती है कि उस दिनान है Object to take question देखो इस poem दे Sir Pradhaap Singh lived in Dash house अगर तुछी देखोंगे भी ए लगपग सारे सेम जे लगते ने परन्तू एनों पते आनना पड़ना गा उनना दे हा उस्दा नाम सी Rose Red Red Rose नी Rose Red Second Sir Pradhaap Singh's friend was Dash soldier and KD soldier see you an English soldier Third According to the priest Pradhaap Singh lost his caste forever तिका जड़ा उपादरी सी उसने की कही प्रदाप Singh ने अपनी जाती है मेशा लीग गवाली है कि हंजी किये गी ट्रू आंजी वेटाइस्तोवध पार Poem No.4 Fourth Poem देख दियांगे गेड़ी है कि तो एपने कोल Where the Mind is Without Here तो एपने कोलेगी रिविंतनात्य गोर्दवारा लिखी गिये तो सेंट्रलाइटी देख लिएक बार एदाभी अगरे सोखा लगा देखार लिए उनी पहलने वाली वीडियो देखाएगा This is a very beautiful poem It gives a very good message The poet prays for his country जड़ा कभी है अपने देश दे ली प्राथना करदागा The poet prays for his countryman जड़ा कभी है अपने देश दे लोग का बस्ते प्राथना करदागा He wants his countryman to lie without fear ओ चौंदा अगा उस दे देश दे नागरी का बिना डर तो जी सकर Everyone should have right to education The poet prays for a land where dash is without fear Where mind is without fear Third, to whom does the poetry pray in this poem जड़ा साड़ा पोईटागा भी ओ किसनो प्रे कर रहेगा इस poem देविच्च ओ प्रे कर रहेगा God ठीक ता है अपने को लिएटा पोईटा पोईटा जेना देप सेंट्रल आइडियाज कित्ती हैंगे ता सब्त पहला एको क्याल गलते आंच रख्यों अपने को लिए अपने को लिएटा पोईटा पनांगे बेटा नाल नाल तुसी ओस देड़ा पोईटा भी उदा भी नाम याद करनागे वोने दा कारण कियागा यहखो यहटतानू सेंट्रल आइडिया आएगा ना व आएगा तेन नम्मर दा थ्री माक्स दा अपने को लिएगा एगा एस तो बाद भीटा अपने को लिएक स्थैंजा भी ऐस टाइप दा देमें दित्ता गा फोर फाइव यह जिख लाइनस था ुक्यू blending नाम टें सब्सक्राइब हो, नत द्वाइब कर्यों की तो फस्ट पोइम अपने कील employees character of a happy man तो यह लिखी गी एगी Sir Henry Botton द्वार poem name character of a happy man point name Sir Henry Botton तेरे विच राइट a note on the central idea of the poem ठीक है जन्स summary इगलते आँच रिख्यो summary आवे, theme आवे, central idea आवे तो आपा जो पर central idea लिखेगा वो हो ही लिखा ठीक A truly happy person leads an artificial life एक जड़ा खुश रहन वाड़ा अव्यक्ति है वो artificial life जोंदा आगा He is jealous of a man ठीक है ओ किसे ना न भी इर्खा नहीं करदा He is content with whatever he has ठीक है वो सुन तुस्ताइगा जो भी दिखो रहे यह दियागा तो ही satisfied भी लिख सा दें भी ठीक है He is not a slab of his passions He prays to God Delhi and follows the path of goodness ठीक है एक तो देती ने एस तो बेना तुसे देवी चीक दो लाइन्स होर एड़ कर सकतें भी ची में लिख सकतेंगे एक लाइन्स होर एड़ कर सकतेंगे एक लाइन होर एड़ कर सकतेंगे टीक हो JIMी आएक अपना गुड़ कर सकतेंगे इस तो बाद एक अपने गुड़ा स्तेंग हो पिस्ट्ग हो horn प्रांतु अपाथे पेपर देविच तेन्नो ही अटेंप्ट करांगे ठीक है तब फस्ट देखो नेम दा पोईम एंड दा पोईट देखो यह अगर फस्टी को सिन अपने कोले तब पोईम नेम किसी करेक्टर आफ एपी मैन पोईट नेम एंगा सर हेंडरी बॉटन सेकिंड वट इस दा आर्मर आफ एपी मैन ठीक होदा थियार कियेगा भी तो दा थियार अगर ओनेस्ट थाउट इस दा आर्मर आफ एपी मैन ओनेस्ट थाउट किते मिले सी यह पनूँ आदेखो आर्मर इस ओनेस्ट थाउट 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 पैसे देविच भी उन्हों वर्त सकतेंगे देविच देखो उन्हें पुछ शी आर्मर ठीक है तर आप जया कर देखा है थर्ड लाइन देविच यूज कितागा आर्मर इज इस ओनेस्ट थाउट थाउट थर्ड देविच देखो अटमोस्ट स्किल अलेके न तो की अटमोस् एजिमाग सनेया पाल लाय सकनेया बड़ी सानी नन ते चलो एक ओर कर लाया नेस पॉइम देविच ओ ठर्ड कर देविच देखो विच दो क्या कर देखो फस्ट रूट तो हैपी मैन मतलों किसे नन एनविच दगा इर्का कर दगा आ एपी मैन एनविज नोबड़ी हो किसे नेकर ना? next what does a happy man not understand? की नी समसकता गया? happy person do not understand how deepest bounds are given with praise who never understand how deepest bounds are given with praise परसंसा आदे नानवी की वार डूंगे जखम देते जा सकती नी? ठीक, ता इस तरीके इनना कुछ keywords नूँ देखे तुसी इना questions नूँ टम्ट कर सकते हाँ जी इस बाद बेटे दोको second poem में विपने कुछ death the labler James Shirley ते दे विचे दे को central idea आवी चे समरी आवी ता पां answer रही लिखनांगे ता दे को first the poem tells us कवता सनु दस दी है that death treats all at birth जीके जीनी मोहता है गि पारे ना इकोजा विवार कर दियागे it's spare none जीस तो कोई नहीं बसकना all have to bow before the power of death sooner or later सार्या नूँ जडी मोहता है की उस दी ताकत अगे पहला जा बादे भी चुकना पेंदागा कुछ जल्दी कुछ देर बाद only the good deeds of a person सिर्फ किसे व्यक्ती दे चंगे कम are remembered after death उस दी मोहता बाद याद रखे जान दे ताहिस दे बिच विए दोनों पोईम्स तो सी लिख सकने दी it is a very beautiful poem it gives us a very good ठीक है साता ठलाईना मतलब हो जाने तो करीमन 7 to 8 sentences हो जाने नेक्स दे बिच देखो the glories of our blood and state are shadows not substantial things there is no armor against fate death lays his icy hands on kings तो देखो first question लगपग सारे हैं पोईम्स दे विचे ही विंदागा name of the poem and the poet the name of the poem है वेटा death the labeler तो पोईट दे नेम है जेम्स श्रल second what are not substantial things the glories of our blood and state shadows are not substantial things the glories of our blood and state third explain the last line last line death lays his icy hands on kings तो मतला है कि किसी नूँ भी नहीं शार दी death spares none even they are kings also death किसी नूँ नहीं बख्ष दी even they are kings also तो राजय महराजय नूँ भी अंग दी और दी अपना screen shot ले ले लेख दी बाद दी वीच नूँ बढ़ लेख अजी नेक्स्ट थर्ड पोईब अपने कुछ अवलाड अफ सर परताप सिंग सर हेंडरी न्यू बोल्ट द्वारा लिखी गियागी जो पहले सी भी फर्स्ट पोइम सी अपनी करेक्टर आप है मैं लिखी सी सर हेंडरी बोटन नहीं तीक है अवलाड अफ सर परताप सिंग यह लिखी गिया गी Sir Henry Newbold फरक है का दोना दे बच्छ तहां देको Centralitis point दा The poem brings out the folly of the Hindu caste system All men are equally in the eyes of God No one is higher or low by caste Humanity is the only true caste A caste that divides men from men Cannot be called a true caste The poem brings out the folly of the Hindu caste system यह जड़ी कवता है गी जड़ी हिंदू समाज दे विच्छ जाती परता है गी उसनों दर साउं दिया गी All men are equal in the eyes of God सारे यह एरे मनुक्षने परमात्माद या नजरान दे विच्छ एक समानने No one is high or low by caste कोई भी व्यक्ती जात देदा अरते नाता उच्छा गाते नहीं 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 मांगा Humanity is the only true caste मनुक्ता ही एक सची जात है A caste that divides men from men ओ जात जड़ी मनुक्षनों मनुक्त वंदी है Cannot be called a true caste उसनों वसी सची जाती नहीं कह सकते ठीक है एसदे भी तुस्यों दोनों लाइन्स एड़ कर सकते होंगे It is a very beautiful poem It gives us a very good message पर कोशिश करे हो उसनों आपस starting दे भी च्यूज करना गा और दोना लाइन्स च्छिक Next Write a summary of the poem in your own words अगर तुस्यी चाहो ता ये लिख सकते होंगे Name अगर ये याद कर सकते होंगे ता ये भी इसदी आगा ये याद कर लिए इस तो बाद बिटा इस दे भी चोपने उको लेक स्टेंजा का भी स्टेंजा कर लाने अपा Name of the poem and the poet ये लगपक सारी यां स्टेंजा दे भी चोएगा अभी इना नो तुसी में ता बार बार करेंगा अभी poems दे नाम दे, poet दे नाम अपा याद करने अगे ता poem नहीं मैंगा अवलाड आफ सर परताप सिंग poet नहीं मैंगा सर हेंडरी नूबोल्ट ता second question देको Who came to परताप सिंग's house ठीक है परताप सिंग दे कर दे विच्छ कौन हो दागा a writer came to the rose red house ठीक है परताप सिंग दा house ही male si rose red house ता कौन हो दागा a writer came ठीक है a English soldier ठीक है a writer writer si वो एक English soldier si third What was the house called ठीक है जो करसी में जा परताप सिंग दा ठीक है उसनो की के जाएंदा rose red house rose red house the house was called the rose red house how long had परताप सिंग been the king ठीक है he was in the first year of his rule, first line दी में चलिक है ठीक है in the first year of him ठीक है इस तो बार second ने विटा, इदा 16 चॉटल लिए भी third next fourth ठीक है फिफ्थ इस तो बाद पॉइम नंबर फॉर बहुत इजी पॉइम हैंगी ते रजिया दा टाइकरेस ठीक है के के अंदर उबाला दी लिखी हैंगी है बहुत इजी पॉइम हैंगी भी आई दे बिच वो देखो central idea और theme ठीक है वो दो लाइंज भी पर पहते अड़ कर साथ it is a very beautiful poem it gives us a very good message next the theme brings out the danger to our wild life and natural resources man has been cutting the trees for his selfishness ठीक है selfishness अंद ये भी खुदगार्जी the poor wild animals have nowhere to live they live in the danger of pochers pochers उन्दने शिकारी ठीक है the poem brings out the dangers to our wild life and natural resources जड़ी कबता हैगी उपेश कर दियेगी ठीक है साथी जड़ा जंगली जीवन आगा ते को दरती जड़े साधन ने ठीक है उन्हों खतरे विच ने man has been cutting the trees for his selfishness मनोख अपनी खुदगर्जी दे लई जा अपनी सवारत दे लई जंगलानों लगातार कट रहा है the poor wild animals have nowhere to live उन्हों कोड रेन दली कोई टिकारना नहीं है कोई लगातार जंगलानों कट जा रहेगा they live in the danger of poachers उह हमेशा शिकारियां दे डर दे विच जों देने हंजी second write the summary of the poem रजिया दा टाइगरेस she is a male tiger they have two little cubs उन्हों दो छोटे बच्चे हैंगे what now she has left them उन्हों शेरो नों शट के चला गया she cannot go hunting क्योंकि हुनों उदी two cubs ने इडी रजी हैगी उन्हों शिकार ली भी नी जा सकती she fears that poachers or hyenas can come and kill her cubs ता उन्हों डर रहेंदा गा विशिकारी जा हाइनाज आके उस दे बच्चे नु मार ना देख ठीक next एदे बिच्चो देखो पर एक stanza कर लानेंगे ता फस्ट देखो अपने कोड है name the poem अंजी रजीया दा टाइगरेस name the point के क्यां दारू बला वो वाज रजीया जी रजीया कौन सी भी रजीया बाज आ जंग टाइगरेस ठीक हाँ देखो the टाइगरेस रजीया बाज ठीक है जी रजीया सी वो एक यंग टाइगरेस सी वो वाज शेरू शेरू कौन सी शेरू एक मेल टाइगर सी ठीक है शेरू बाज आ मेल टाइगर of two cubs how many cubs do they have किन्ने बच्चे सी भी ना दे तो लिटल cubs ठीक है दो बच्चे सी भी ना they have two little cubs ठीक इस ते किन्न सेकिन्न पैसे जाज़ा स्टन्स आगा ये तो दुसी स्क्रीन शॉट ले ले लिए इस तो बाद बेटा पनी लास्ट पाहिम है where the mind is without fear रिविंदर नाथ टाइगोर बहुत दुसी पैसे बहुत इस पैसे पैसे बहुत है what is the central idea of the poem what is the summary of the poem the poet prays to go to turn his country into heaven of freedom पर जड़ा साथ कवियो प्रमात्मा अगे अरदास करदे प्राथना करदे गा ठीक है अभी ओ मेरे जड़ा साथा देश अगा ओस नू स्तंतरता दे सवर्ग दे पिच तबदील करदे he prays that ओ प्राथना करदा है के his country man should give up all evils evils उने बुराइण ठीक है गिव अप हों दो शड़ देनिया ता ओ प्रमात्मा के प्राथना करदागा के ओस दे जड़े देश वास ही ने तो अपनिया सारिया बुराइण शड़ देढ देढ देश उड़ नौट बी नेरो मैंड ठीक हो तंग देल ना हून मतलों नदी सोच छोटी ना हो भी only then they can get the real freedom ओ ताद ही जड़ी सच्ची जाद्धिया उसनों परापत कर सकते हैं तो इनिया प्रू लाइन स्टार्टिंग दे बिच कितनी हैं सी it is a very beautiful poem it gives us a very good message ओ भी तो CSD स्टार्टिंग दे बिच लिख सकते हून चोले इस दापा एक स्टेंस कर लाने हैंगे first देखो name the poem where the mind is without fear name the poet Rivindranath why does the poet want knowledge to be free the countryman to make the country truly free देशनों सच्ची जादी दमाउन देली what does the poet mean by narrow domestic walls हांजी एदा मतलवागा the walls of narrow mightness लोकां दी तंग दिली जाणों दी तंग सोच ठीक next इदे स्टेंजाज ने इनना दावी दुसी स्क्रीन शोट लाएलियो ठीक है ता एक कुछ पोईम सी बेटा आपने कोड़ो five पोईम सी जिनना दी आप पोईम नेम right poet name ते शेंजा ते central ideas कीत्ति है के इननना दुसी बेटा की करनागा मैं दूबारा फिर कर दाना एक सेट दे तुछी की करनागा अपनी copy दे उपर poem name लिख लणे ने एक सेट ते तुछी लिख लणे ने poet ता इससे तरह के नना अपने कुल लगपर 5 पॉयम्स ने पहलां पॉयम्स दे नाम लेकल लगे ने ते समरे तुसी लिखने इननोंने पॉयेट दे नाम तो जिदर तुसी दो बार उननों पड़ोंगे ता सा नीन नित अढ़ी याद हो जेंगे ठीक है एस अटे